Google Chrome is using the webcam Friends, अगर आपको भी यह message आ रहा है Google Chrome use करने में तो यह video अंतक देखें ताकि इसका आपको solution मिल पाए Friends, अगर आपको यह message आ रहा है Google Chrome is using the webcam तो मैं आपको इस step बताने वालो हो कुछ जो आपको follow करने है सबसे पहले Friends, आपको Google Chrome खोलना है उसके बाद सबसे top and side पे आप देख सकते हैं 3 dots हैं उसमें क्लिक करने के बाद settings में क्लिक करना है आपको settings आपके पास खुल के आजाएगा यहाँ पर उसके बाद option हैगा left hand side में privacy and security आपको इसमें क्लिक करना है उसको scroll down करना है आपको इसमें क्लिक करें आप उसको फिर से स्क्रॉल डाउन करें और यहाँ पर एक option है camera camera में क्लिक करेंगे हम तो दिखेंगे कि यहाँ पर कुछ websites होंगी आपके अगर कुछ आपने website को permission दे रखी है तो उसको आपको check करना है और वो permission अटानी है कि कौन सी sites है जिसको आपने permission दे रखी है अगर आप बिल्कुल भी permission देना चाहते है तो अब इसमें क्लिक कर दे do not allow sites to use your camera तो इसको अंचेक कर दीजिए आप simply तो आपके पास option नहीं आएगा और उसके बाद अगर कोई आपने antivirus जालावाय जिसे मैंने Casper Sky जालावाय अपने system पे तो आपने antivirus में दे सकते हैं कि अगर आपने antivirus में जिसे कि मेरे antivirus हों Casper Sky तो इसमें आपको जाना है privacy protection में आपका antivirus पे same option होगा यहां पे webcam का option simply turn off करना है आपको और यहां पे privacy browsing का भी आप turn off कर सकते हैं यहां से simply और उसके बाद यह आपके पस problem नहीं आएगी और अगर आपने कोई antivirus में यह option नहीं है तो simply आप browser से यहां से आप do not allow sites to use your camera में क्लिक कर सकते हैं I hope friends आप यहां पे कर पाऊगे और यहां आपका totally remove हो जाएगा यह आपके पास अगर आपको friends यह video useful लगा हो तो इस video को जरूर लाइक करें और ऐसे ही informative वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें करें